Hello friends, Priyanka recipe book में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ त्योहारों पर बनने वाले गुलाब जामुन की recipe. अगर गुलाब जामुन बनाते समय आपके गुलाब जामुन चपटे हो जाते हैं, फट जाते हैं या फ्राई करते समय फैल जाते हैं या कभी-कभी उस पर व्हाइट कलर की लेयर आ जाती है, अंदर से कड़क और कच्चे रह जाते हैं, तो इन सब का सॉल्यूशन मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने मेजरमेंट के लिए एक कटोरी ली है। तो कटोरी से मैंने यहाँ डेढ़ कटोरी मावा लिया है। ये मैंने घर पर बनाया हुआ मावा लिया है, आप मार्केट का मावा भी ले सकते हैं। ध्यान रखिएगा, मावा रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। अगर आपका मावा फ्रिज में रखा है तो आपको एक घंटे पहले ही उसे निकाल कर बाहर रख लेना है। अब इसमें हम एक कटोरी गेहूं का आटा ऐड करेंगे। गेहूं का आटा मैंने यहाँ इसलिए लिया है क्योंकि गेहूं की अपनी एक मिठास होती है और इससे हमारे गुलाब जामुन बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। मावे में इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आटे को हमें एकदम सॉफ्ट बनाना है, तो सॉफ्ट बनाने के लिए मैं इसमें कुछ दूध ऐड कर रही हूँ। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें दूध ऐड करना है। अगर आपका मावा ये मिक्सचर जो है एकदम सॉफ्ट है तो आपको दूध ऐड करने की जरूरत नहीं है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि आपको इसमें कोई भी बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर ऐड नहीं करना है, वरना गारंटी के साथ आपके गुलाब जामुन फ्राई करते समय फैल जाएंगे। आपको इसे इस तरह से थाली पर अच्छे से मसलते हुए डो रेडी करना है, क्योंकि आप जितना इसको अच्छे से इस तरह से मसल मसल कर मिक्स करेंगे तो इससे आपके जो गुलाब जामुन है बहुत ही सॉफ्ट बनने वाले हैं। आटे में कोई भी लम्स और गुठली नहीं रहना चाहिए। तो डो हमारा रेडी हो चुका है और अब हम इसे रेस्ट होने के लिए रख देंगे। तब जब तक हम चाशनी तैयार कर लेंगे। तो चाशनी के लिए मैंने यहाँ एक बर्तन में तीन कटोरी शक्कर ली है और दो कटोरी पानी ऐड किया है। यहाँ ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि इतना ही पानी आपको ऐड करना है। अगर आप ज़्यादा पानी ऐड करेंगे तो आपके गुलाब जामुन फीके लगेंगे। तो आपको अच्छे से इसे बॉईल करना है। जैसे ही इसमें बॉईल आ जाता है तो हम इसे चेक करते हैं। दो उंगलियों के बीच में आपको इस तरह से प्रेस करके देखना है। आपका तार नहीं बनना चाहिए, बस यही कंसिस्टेंसी आपको चाहिए। तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। तो अगली स्टेप में हम गुलाब जामुन रेडी करेंगे। तो आटा हमारा तैयार है। तो आप आपका मनपसंद शेप देकर इस तरह से गुलाब जामुन रेडी कर ले। देखिए कितने प्लेन बनकर रेडी हुए हैं। इस तरह से हम सारे गुलाब जामुन बना लेंगे। तो इतने गुलाब जामुन मैंने बना लिए हैं और अब हम इसे फ्राई करेंगे। गुलाब जामुन फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ कढ़ाई में घी ऐड किया है। तो कम घी का इस्तेमाल करके हम इन्हें फ्राई करने वाले हैं। तो इस तरह से हम सारे गुलाब जामुन इसमें डाल देंगे और गैस का फ्लेम आपको लो ही रखना है। इस तरह से चम्मच की सहायता से आपको इसे उलट पुलट कर अच्छे से फ्राई कर लेना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरी हर recipe के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे।
ये लीजिए, gulab jamun हमारे सुनहरे फ्राई हो चुके हैं। आपको इन्हें डार्क फ्राई नहीं करना है। यहाँ मैं आपको एक ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि आपके gulab jamun कच्चे और कड़क नहीं रहेंगे। तो इसके लिए हम इन्हें डबल से फ्राई करेंगे। ये हलवाई वाली ट्रिक है। हलवाई इसी तरह से डबल फ्राई करते हैं जिससे कि gulab jamun कच्चे और कड़क नहीं रहेंगे और अच्छे से फूल भी जाएँगे। तो ये हमारे फ्राई हो चुके हैं। अगली स्टेप में हम इन्हें चाशनी में डालेंगे। तो आपको तत्काल नहीं डालना है। दो तीन मिनट बाद थोड़ा ठंडा होने पर ही आप इसे चाशनी में डालिए, वरना आपकी चाशनी कड़क हो जाएगी। ये लीजिए, सारे gulab jamun बनकर रेडी हो चुके हैं। तो इस बार त्योहारों पर आप इसी तरह से gulab jamun बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरी हर recipe के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मेरी ये recipe आपको कैसी लगी है। Thank you for watching friends.